शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि अरे उमा जनम दिन मुबारक हो जनम दिन मुबारक हो बीटी बात है आश तो उमा बहुत खुप सिरस लग रही है आ, आह, मैं? ने, ने छलो केक काते हैं केक काटो बैटी तुम्हे कामेश्वडी जी का इंतजार है हम सौरी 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 उमा बैटी नेता जी का फोन आ गया था उनसे डोनेशन की बात कर रही थी चलो केक काटो ये लो कि यहां नहीं नहीं बेटी पहले जोती दीदी को खिलाओ नहीं नहीं दीदी से बड़ा दर्जा मा का होता है आपने इन लोगों को अनाथाश्रम की इंचार्ज की हैसियत से लेहीं बलके मा बन कर पाला है इसलिए पहला हक आपका है आया कि यह देखो उमा मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूं जीवन भय तीपक की तरह जगमगाती रहूं उमा बेटी मेरी तरफ से यह छोटी सी भेंट मेरा आर्मान है तेरे गले में चल्दी ही मंगल सुत्र देखों अरे तुम रूने लगी जिनके पास जबान नहीं होती वो अक्से रासों से बाते करने लगते हैं एक बात पूछो पूछो तुम अनाध बच्चों से इतना ज़्यादा प्यार क्यों करती हो इसलिए कि मैं भी एक अनाध हूं मेरे पास कार बंगला जायदार ताइंक बालन्स सब कुछ है मगर मा बाप नहीं है मा नहीं है मा ना लेकिन बाबुजी तो है ना है मगर वो पाप जैसे नहीं है जोती जोती माई चाइल कम एर कम एर तॉर्टर तुम्हें तुम्हें तुम्हारी नई मम्मी से मिलाता हूं आपने फिर शादी कर ली करनी पड़ी बेटी तुम तो जानती हो आज तुम्हारी स्वर्गवाशी मा का जनम देन है इस शोब अफसर पर एक बेटी के लिए मा से अच्छा और क्या तूफा हो सकता है समझ लो यह तुम्हारी मा का पुनर जनम हुआ है अब तक आप मेरी मा का पुनर जनम दो बार कर आ चुके हैं मेरा क्या दोश, तुभारी मा मर गई, इसके बाद की दो ना जाने किसके साथ भाग गई, इसलिए चौथी शादी करने ही पड़ी, अगर ये भी किसी के साथ भाग गई, तो पाँच्वे शादी कर लूगा, ये सब कहते, आपको जरा भी संकोच नहीं होता, संकोच किस बात क जब एक दुरोपती पांच से शादी कर सकती है, तो मैं पांच दुरोपती से शादी क्यों नहीं कर सकता? आप इतना भी नहीं सोचते, कि जिससे आप शादी करते हैं, वो आपकी बेटी की उम्र किया है, आखिर आप पैसे के बल पर कब तक दूसरों की जिंदगी से खेलते रहेंगे, तो क्या करूँ, इन लड़कियों की माताओं के साथ शादी कर लूँ, अगर ये भी मर गई, या किसी के साथ भाग गई, तो मैं इससे भी ज्यादा जवान लड़की के साथ शादी करूँगा, और तुम बीच में नहीं बोलोगी, अगर तुमको भी किसी भूड़े के साथ शादी करनी है, तो कर सकती हो, मैं भी बीच में नहीं बोलूँगा, टाली, आओ, तुमें ब यह सब अनाथ ज़रूर है, मगर आपस में एक दूसरे का सुख दुख तो बांट लेते है, मेरी किसमत तो इन से भी बुरी है, मैं अनाथ भी हूँ, अर अकेली भी हूँ ऐसा मक्य, मैं हूना तेरे साथ, भले ही मैं तेरा दुख दूर नहीं कर सकती, मगर पाढ़ तो सकती हूँ मा की बार, आज पहली बार मुझे तुम से प्यार मिला है आज से मैं तुम्हें आया नहीं, सावित्री मा कहा करूँगी सावित्री मा कहा करूँगी अच्छा किया कामे शुरी भाई, जो गूंगी लड़की को उठा लाई किसी से कुछ कहेगी, इस बात का डर भी नहीं रहेगा देदे, हम तो जनता से कुछ मांगते ही रहते हैं प्राई प्रावा प्राई नहीं ठापिरases खड़ो प्राउल त弟 मैं एまत जनतोした आपाँ मैं प्राई एम ma चरी हो मैं प्राई ऊही भाई अब मा बेटी हमारे प्यार में क्या कमी रह गय ती कि तो हमें छोड़ कर चली गई जैर काना ही था तो मुझे भी खिला देती ऐसी क्या बात हो गई जो हुमा ने आत्मात्या कर ली मैं चारी गुंगी थे इसलिए बोल भी नहीं सकी आपने पुलीस में कम्प्लेंट करवाई कम्प्लेंट लिखा दी तो इसका पोस्मार्टम किया जाता मैंने तो सोचा था इसके बदन को हल दी लगाऊंगी इसके हाथ पाउं में मेहनी रचाकर इसे दुलान बनाऊंगी तेरे इसी के बदन का पोस्मार्टम कराकर दुरगत बना दो नहीं नहीं मैं इतनी कट्वड नहीं हो सकती मैंने इन सबको बेटियों की तरह पाला है इनके लिए मैंने आज तक शादी भी नहीं की यह मैं कैसे सह सकती हूँ काव में एक कहावत है कि बच्चे की लाश पर मा से ज्यादा डायन रूती है कामेश्वरी बाई कुछ ज्यादा ही रो रही है कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके आंसु उमा के लिए नहीं बलके हमें दोका देने के लिए नहीं ऐसी बत नहीं है कोई ना कोई बात तो जरूर है जो तुम रो भी नहीं पा रही बताओ क्या बात है तुम चुप क्यूं हो पूमा जिंदगी भर नहीं बूल पाई। इससे ज्यादा दुख उसकी आत्मा को इस बात का होगा कि उसके मन्ने के बाद भी कुछ लोग गुंगे रह गए। बस जोती बस भले मुझे नोकरे से निकाल दिया जाए। अपमें चुप नहीं रह सकती। कामेश्वरी सच मुझ टायन है, नागल है। जब इस महिला अनाथ आश्रम की कोई लड़की जवान होती है, वो उसके इज़त का सौधा बड़े लोगों से जबरदस्ति कर डालती है। ओमा इज़त दर लड़की थी। बेरचत होकर जीना उसने पसंद नहीं किया। इसने जान दे थी। उमा की मौत, मौत नहीं, बगावत है। जो उसके सास खतम नहीं होगी। अब और कोई उमा यहां बरबाद नहीं होगी। हलो, पुली स्टेशन, आप इसी वक्त महिल आना थाश्रमा आजाए। झाल